स्वागत है आप सभी का एक नए वीडियो लेक्चर में। आज के लेक्चर में CHHATTISGARH सर्कल का MTS POSTMAN का 2022 का क्वेश्चन पेपर करेंगे। तो डिपार्टमेंट ऑफ GK के सभी क्वेश्चंस को कवर करेंगे। मैथ वाले पोर्शन के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहां से जाकर आप कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आज की वीडियो का। Andaman and Nicobar Islands comes under the jurisdiction of. Andaman और निकोबार द्वीप समूह किसके अधिकार क्षेत्र में आता है? ऑप्शन हैं आपके पास north eastern circle, West Bengal circle, Kerala circle या फिर तमिलनाडु सर्कल। करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? बी आ जाएगा। अब आपने इसको किस तरह से याद रखना है, वेस्ट बंगाल सर्कल जो है इसको आपने रखना है डब्ल्यू ए एस, ठीक है। डब्ल्यू से क्या हो जाएगा? वेस्ट बंगाल, ए से हो जाएगा आपके पास अंडमान एंड निकोबार और एस से हो जाएगा सिक्किम। यानी कि वेस्ट बंगाल सर्कल में वेस्ट बंगाल आ जाएगा, अंडमान निकोबार और साथ में सिक्किम, तो ये तीनों इसमें कवर होते हैं। करेक्ट आंसर आपके पास बी आ जाएगा। Value payable article can be booked to, मूल्य देय वस्तु को कहाँ के लिए बुक किया जा सकता है? Any post office in India, Bharat के किसी भी डाकघर के लिए। Any delivery post office in India, Bharat के किसी भी वितरण डाकघर के लिए। Any delivery post office except an army post office, सेना डाकघर को छोड़कर किसी भी वितरण डाकघर के लिए। Any post office except a BO, branch post office को छोड़कर किसी भी डाकघर के लिए। करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? तो आपके जितने भी वैल्यू पेबल आर्टिकल्स होते हैं या मनी ऑर्डर होते हैं उनको आर्मी पोस्ट ऑफिस के पते पर बुक नहीं किया जा सकता है। तो करेक्ट आंसर आपके पास क्या आ जाएगा? सी आ जाएगा। वैल्यू पेबल आर्टिकल आप किसी भी वितरण डाकघर के लिए बुक कर सकते हैं, लेकिन आर्मी पोस्ट ऑफिस के लिए नहीं किए जाएंगे। तो सेना डाकघर को छोड़कर किसी भी वितरण डाकघर के लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा C. Overseas orders of philatelic products are executed by which philatelic bureau? Philatelic उत्पादों के विदेशी ऑर्डर किस फिलैटलिक ब्यूरो द्वारा निष्पादित किए जाते हैं? Calcutta GPO, Chennai GPO, Delhi GPO या फिर मुंबई जीपीओ। करेक्ट आंसर आपके पास क्या आ जाएगा? डी आ जाएगा, बॉम्बे जीपीओ या फिर मुंबई जीपीओ, सेम ही चीज़ है, डी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। नेक्स्ट चलते हैं। Machine franked articles posted in letter boxes shall be treated as. Letter box में पोस्ट किए गए मशीन फ्रैंक लेखों को क्या माना जाएगा? फुल्ली प्रीपेड आर्टिकल्स माना जाएगा, अनपेड आर्टिकल्स माना जाएगा, पार्शली पेड आर्टिकल्स या फिर रजिस्टर्ड आर्टिकल्स, क्या माना जाएगा? करेक्ट आंसर आपके पास बी आ जाएगा। उनको अनपेड आर्टिकल्स माना जाता है, अवैतनिक लेख माना जाता है। अब अनपेड आर्टिकल्स क्या होते हैं? ऐसे लेख जिनके ऊपर आपने कोई भी डाक शुल्क का भुगतान नहीं किया है उनको अनपेड आर्टिकल्स माना जाएगा। अब मशीन फ्रैंक, फ्रैंकिंग मशीन जो होती है उसका उपयोग क्यों किया जाता है? पोस्टेज चार्जेस का भुगतान करने के लिए। अब मान लीजिए पोस्टेज चार्जेस का भुगतान करने के लिए आपने फ्रैंकिंग मशीन की इंप्रेशन किसी आर्टिकल के ऊपर लगाई है, लेकिन आपने उसको पोस्ट करने के लिए लेटर बॉक्स में डाल दिया, तो उस लेख को अवैतनिक माना जाएगा।
अगला क्वेश्चन चलते हैं, question number five, facility of pre payment of postage by cash is available for. नकद में डाक शुल्क के पूर्व भुगतान की सुविधा किसके लिए उपलब्ध है? पोस्ट कार्ड्स के लिए, inland letter cards, letters and unregistered parcels या फिर all of the above. Correct answer आपके पास क्या आ जाएगा? डी आ जाएगा। इन सभी के लिए उपलब्ध है। आपके रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर हैं, लेटर्स हैं, अनरजिस्टर्ड पार्सल्स हैं, इनलैंड लेटर कार्ड्स हैं और पोस्ट कार्ड, इन सभी के लिए pre payment of postage in cash वाली फैसिलिटी उपलब्ध होती है। सी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। Mail for navy personnel on board ship should be addressed to. Board जहाज़ों पर तैनात नौसेना कर्मियों की डाक को किसे संबोधित किया जाना चाहिए? Care of fleet mail office Mumbai, care of fleet mail office Chennai, care of fleet mail office Calcutta या फिर care of fleet mail office Trivandrum. अब जैसे आपकी आर्मी वाली होती है, आर्मी पर्सनल के लिए जो होती है, उन्हें 56 एपीओ या फिर 99 एपीओ के पते पर भेजा जाता है। उसी तरह से ऐसी डाक जो नौसेना कर्मियों को संबोधित हो उसे care of fleet mail office Mumbai के पते पर भेजा जाता है। ये ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर्स आर पंजीकृत समाचार पत्र होते हैं। Second class mails but treated as first class mails in sorting. द्वितीय श्रेणी की डाक है लेकिन छंटाई में प्रथम श्रेणी की डाक के रूप में इसे माना जाएगा। फर्स्ट क्लास आर्टिकल्स हैं, second class mails for all purposes, सभी उद्देश्यों के लिए द्वितीय श्रेणी की डाक इसे माना जाएगा या फिर इनमें से कोई भी नहीं। करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? ए आ जाएगा। इनको क्या माना जाता है? द्वितीय श्रेणी की डाक में ये आते हैं, लेकिन जब इनकी छंटाई की जाती है तो इनको फर्स्ट क्लास आर्टिकल्स के रूप में ट्रीट किया जाता है। लेकिन ध्यान रखना, फर्स्ट क्लास आर्टिकल्स की स्पेशल जो विशेषता है वो क्या है कि इनको फ्री एयर ट्रांसमिशन दिया जाता है, लेकिन रजिस्टर्ड न्यूज़पेपर्स को फ्री एयर ट्रांसमिशन नहीं दिया जाता। केवल छंटाई के समय ही इनको फर्स्ट क्लास आर्टिकल्स के रूप में माना जाएगा। ये ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। आगे चलते हैं। प्रिशेबल बायोलॉजिकल सब्सटेंसेस, नाशवान जैविक पदार्थ। तो जब भी आप POSTMAN की तैयारी करते हैं, मैं हमेशा आपको एक चीज़ बोलता हूँ कि PA की तैयारी करें, ज़्यादा बेहतर होता है। पीए और POSTMAN दोनों की तैयारी करें। आप MTS की तैयारी करते हैं, मैं हमेशा कहता हूँ कि POSTMAN की भी साथ में तैयारी करनी है। ऐसा क्यों? क्योंकि अब ये क्वेश्चन जो है POSTMAN के सिलेबस में नहीं आता है, लेकिन PA वाले के सिलेबस में ये आता है और बार-बार इस चीज़ को वो करते भी हैं। प्रिशेबल बायोलॉजिकल सब्सटेंसेस, नाशवान जैविक पदार्थ क्या है, कैसे उनको भेजा जाता है, क्या कंडीशन रहती है, कौन उनको भेज सकता है, ये सारी चीज़ें इसमें आती हैं। अब यहाँ पे पूछा गया है, अब जिन्होंने PA की तैयारी की है वो इसको आसानी से कर पाएंगे और कहीं ना कहीं दो नंबर वो आपसे आगे चले जाएंगे। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Can not be sent, can be sent through letter post if properly packed in accordance with rules. आप इसको नियमों के अनुसार अगर पैक करते हैं तो पत्र डाक द्वारा भेजा जा सकता है। Can be sent as a parcel या फिर इनमें से कोई भी नहीं। करेक्ट आंसर क्या जाएगा? जितने भी प्रिशेबल बायोलॉजिकल सब्सटेंसेस होते हैं उनको डाक के माध्यम से भेजा जाता है, लेकिन नियमों के अनुसार उन्हें पैक किया गया होना चाहिए। करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? बी आ जाएगा। और ये कौन से क्लोज में आ जाता है? Clause number 103 of post office guide part 1। तो उसमें भी आप इसको देख सकते हैं, करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। आगे चलते हैं, weight of letter card should not exceed. Letter card का वजन कितने से अधिक नहीं होना चाहिए? 3 ग्राम्स, 10 ग्राम्स, 20 ग्राम्स या फिर 2 ग्राम्स। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। अब देखो, एक प्राइवेटली मैन्युफैक्चर्ड होते हैं, निजी तौर पर जिन्हें बनाया जाता है, दूसरे आपके जो पोस्ट ऑफिस के द्वारा प्रोवाइड करवाए जाते हैं। तो नॉर्मल जो पोस्ट ऑफिस के द्वारा प्रोवाइड करवाए जाते हैं 5 ग्राम, और जो आपको निजी निर्मित यानी कि प्राइवेटली मैन्युफैक्चर जिनको किया जाता है वो 3 ग्राम से ज़्यादा नहीं होने चाहिए पीओ गाइड के अनुसार। लेकिन अपडेटेड की बात करें दोनों के लिए 5 ग्राम है, ठीक है। अगर दोनों ही ऑप्शन में आ जाए तो क्या हो जाएगा भाई, आप क्लेम कर सकते हैं, या फिर 5 ग्राम जो है वहाँ पे करेक्ट आंसर माना जाता है। तो ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगी। नेक्स्ट चलते हैं, sample invitation cards can be sent through. नमूना निमंत्रण कार्ड किसके माध्यम से भेजा जा सकता है? लेटर, बुक पैकेट्स, सैंपल और पैटर्न पैकेट्स या फिर all of the above. Correct answer क्या आ जाएगा? डी आ जाएगा। इन सभी के माध्यम से इसको भेजा जा सकता है, डी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। आगे चलते हैं, office files containing notes and orders of और draft letters and fair copies exchanged between government officer and his office may be sent by post as. सरकारी अधिकारी और उसके कार्यालय के बीच आदान प्रदान की गई टिप्पणियों और आदेशों या मसौदा पत्रों और निष्पक्ष प्रतियों वाली कार्यालय फाइलें डाक द्वारा कैसे भेजी जा सकती हैं? लेटर्स के रूप में, बुक पैकेट्स, पार्सल्स या फिर all of the above. Correct answer आपके पास क्या आ जाएगा? डी आ जाएगा। क्या आप इसको लेटर्स, बुक पैकेट या पार्सल किसी भी तरह से भेज सकते हैं। किस चीज़ के ऊपर ये डिपेंड करेगा? At the option of the sender. प्रेषक की इच्छा के अनुसार इसको आप लेटर्स, बुक पैकेट या पार्सल के रूप में भेज सकते हैं। What is the rate of discount for the walk-in customer who books a speed post for 3000? तीन हज़ार रुपये के लिए स्पीड पोस्ट बुक करने वाले वॉक इन ग्राहक को दी जाने वाली छूट दर क्या होगी? अब वॉक इन कस्टमर क्या होते हैं? एक तो होते हैं रेगुलर, ठीक है, जो रेगुलरली डाक को पोस्ट करते हैं, स्पीड पोस्ट आर्टिकल्स को पोस्ट करते हैं। लेकिन एक होते हैं walk in customer, walk in होते हैं कभी कभार आने वाले। अब कभी कभार आने वाला अगर कोई ग्राहक है एक दिन में, ठीक है, ये यहाँ पे एक दिन की बात की जाएगी तभी ये डिस्काउंट दिया जाएगा। एक दिन में तीन हज़ार रुपये की पोस्टिंग कर रहा है तो उसको कितने प्रतिशत का डिस्काउंट दिया जाएगा? कोई डिस्काउंट नहीं दिया जाएगा, 15%, 5% या फिर 10%। तो किस तरह से दिया जाता है? दो हज़ार रुपये से लेके एक लाख रुपये तक 5% और एक लाख से ऊपर का होने पर 10% का डिस्काउंट दिया जाएगा। तो यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर आपके पास क्या आ जाएगा? सी आ जाएगा।
नेक्स्ट चलते हैं, dangerous goods means articles which are capable of posting a risk to. खतरनाक सामान का अर्थ ऐसी वस्तुओं से है जो कोई जोखिम उत्पन्न करने में सक्षम हो। किस चीज़ को जोखिम करने में? ओनली एम्प्लॉयज़ केवल कर्मचारियों को, ओनली एनवायरनमेंट केवल पर्यावरण को, health safety property and environment, या फिर इनमें से कोई भी नहीं। करेक्ट आंसर आपके पास क्या आ जाएगा? सी आ जाएगा। और डेंजरस गुड्स में कौन कौन सी चीज़ें आ जाएंगी? ऐसी चीज़ें जो किसी के स्वास्थ्य को नुकसान पहुंचाएं या किसी और चीज़ को सुरक्षा की दृष्टि से वो खतरनाक हों या किसी प्रॉपर्टी को वो नुकसान पहुंचाएं या फिर वो एनवायरनमेंट को कोई नुकसान पहुंचाए, तो उन सभी को किस में इंक्लूड किया जाएगा? डेंजरस गुड्स में, खतरनाक सामान में उसको शामिल किया जाएगा। सी ऑप्शन सही हो जाएगी। Stamps to the holder of philatelic deposit account will be dispatched by registered post. The charges for the said services. Philatelic जमा खाता धारक को डाक टिकट पंजीकृत डाक द्वारा भेजे जाते हैं। उक्त सेवा के लिए प्रभार क्या है? अब देखो, जो भी फिलेटलिक डिपॉजिट अकाउंट होल्डर होता है उसे जो फिलेटली आइटम्स भेजी जाती हैं वो कैसे भेजी जाती हैं? पंजीकृत डाक के माध्यम से भेजी जाती हैं। और इस सेवा के लिए क्या शुल्क लिया जाएगा? Postage for registration will be deducted from the account. पंजीकरण के लिए डाक खर्च जो है वो खाते से काट लिया जाएगा। फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई चार्जेस नहीं लगेंगे। Half of the prescribed rate या फिर निर्धारित दरों का आधा देना होगा। Will be dispatched only by ordinary post, केवल साधारण डाक से ही भेजा जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? बी आ जाएगा। अब देखो, जो फ्लैटली की आइटम्स होती हैं फिलेटलिक डिपॉजिट अकाउंट होल्डर को ऑन पोस्टल सर्विस, ठीक है, ऑन पोस्टल सर्विस के ऊपर भेजी जाती हैं और इसके लिए कोई भी चार्जेस नहीं लगते हैं। तो यहाँ पे बी ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास, the charges per insertion under bill mail services. Bill mail सेवा के तहत प्रति प्रविष्टि शुल्क क्या है? 25 पैसे, 50 पैसे, 1 रुपया या फिर कोई चार्जेस नहीं लिए जाते हैं। करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा आपके पास? ये आ जाएगा 25 पैसे। अगला क्वेश्चन चलते हैं, if the BNPL customer fails to pay the dues by the due date then the rate of penalty is. यदि बीएनपीएल ग्राहक देय तिथि तक देय राशि का भुगतान करने में विफल रहता है तो जुर्माने की दर क्या होगी? 10% per annum, 15% per annum, 18% per annum या फिर 12% पर एनुम। करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? डी आ जाएगा। बीएनपीएल की फुल फॉर्म क्या हो जाएगी? बुक नो पे लेटर। अब इसमें एक और टर्म आती है, टर्म क्या आती है? बल्क कस्टमर, थोक ग्राहक जिसे कहा जाता है। अब बल्क कस्टमर क्या होता है? कोई भी ऐसा कस्टमर जो एक माह में, ठीक है, एक कैलेंडर माह में दस हज़ार रुपये तक का स्पीड पोस्ट व्यवसाय प्रदान करता है, उसको हम क्या कहेंगे? बल्क कस्टमर कहेंगे। अब बल्क कस्टमर जो है अगर क्या कर रहा है, पचास हज़ार रुपये से अधिक का व्यवसाय प्रदान करता है एक महीने में, तो उसको क्या दी जाती है? यहाँ पे छूट दी जाती है, ठीक है, उसको क्या दिया जाएगा? रिबेट दिया जाएगा।
अब आगे चलते हैं, रिबेट तो ठीक है। अब bulk book now pay later facility में क्या होता है, आप अपने लेखों को पोस्ट कर देते हैं, उसके लिए जो चार्जेस है उनका भुगतान आपको बाद में करना होता है। अब जो बिल होता है वो कैसे तैयार किया जाता है, मंथली बेसिस पर, मासिक आधार पर बिल ये तैयार किया जाता है और अगले महीने की सात तारीख को उसे कस्टमर को भेजा जाता है। अब जिस महीने में कस्टमर को बिल भेजा जाता है उस महीने की लास्ट तारीख से पहले उसे वो बिल जमा करना होता है। अगर वो जमा नहीं करता है तो उसे पेनल्टी देनी पड़ती है, और कितनी देनी पड़ती है, ट्वेल्व परसेंट पर एनुम के हिसाब से देनी पड़ती है। डी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास E C S means, E C S का क्या मतलब हो जाएगा? Electronic clearance service, electrical cash service, electronic credit service, या फिर इनमें से कोई भी नहीं। क्वेश्चन पेपर में यहाँ पे क्लियरिंग दे रखा था, C L E A R I N G, ठीक है, ये वर्ड दे रखा था। अगर आपके पास ऑप्शन में इलेक्ट्रॉनिक क्लियरेंस सर्विस नहीं है और इलेक्ट्रॉनिक क्लियरिंग, क्लियरिंग सर्विस दिया है, हालांकि ये गलत है लेकिन आप इसको सही कर सकते हैं, बाद में ऑब्जेक्शन किया जा सकता है, ठीक है, क्योंकि ऑप्शन इसको सही माना गया है। तो यहाँ पे इसका करेक्ट आंसर क्या आएगा, electronic clearance service, A option correct होगी। क्लियरिंग लिखा है, क्लियरेंस नहीं लिखा है, तब आप उसको करेक्ट करके आएंगे। आगे चलते हैं, which one of the following service can not be availed through I P P V mobile application. I P P V mobile application के माध्यम से निम्नलिखित में से कौन सी सेवा का लाभ नहीं उठाया जा सकता है? Online payment facility to R D account, R D खाते में ऑनलाइन भुगतान की सुविधा, online payment facility to P P F account, online payment facility to S S A account, या फिर ऑनलाइन ऑफ आर डी और P P F accounts, opening of R D and P P F accounts. Correct answer क्या आएगा? अब इसमें आप आर डी में डिपॉजिट कर सकते हैं, पी पी एफ में डिपॉजिट कर सकते हैं, एस एस ए में डिपॉजिट किया जा सकता है, R P L I, P L I भी अब इसमें आप डिपॉजिट कर सकते हैं, लेकिन नया आर डी का खाता खोलना या पी पी एफ खाता खोलना इसके माध्यम से नहीं किया जा सकता। डी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। नेक्स्ट चलते हैं, but are the charges for availing withdrawal through other bank ATMs after free transactions. मुफ्त लेन देन के बाद अन्य बैंक के एटीएम के माध्यम से निकासी का लाभ उठाने के लिए क्या शुल्क लिया जाएगा? Twenty five rupees plus G S T, ten rupees plus G S T, twenty, fifty rupees plus G S T. Correct answer आपके पास क्या आ जाएगा? सी आ जाएगा, बीस रुपये प्लस जीएसटी ली जाती है। अब इसमें देखो जो डेली विड्रॉल लिमिट रहती है एटीएम से वो कितनी रहती है? पच्चीस हज़ार। अगर आपके पास डीओपी का एटीएम है तो आप एक दिन में पच्चीस हज़ार रुपये की निकासी कर सकते हैं। और पर ट्रांजैक्शन की बात करें कितनी है? दस हज़ार रुपये। एक ट्रांजैक्शन में दस हज़ार निकाल सकते हैं, एक दिन में मैक्सिमम आप पच्चीस हज़ार रुपये निकाल सकते हैं। अब दूसरे, क्योंकि आप पोस्ट ऑफिस एटीएम का यूज़ दूसरे बैंक के एटीएम से भी निकालने में कर सकते हैं, पैसे निकालने में कर सकते हैं। अगर आप करते हैं ऐसा तो जो फ्री ट्रांजैक्शंस आपको दी जाती हैं उसके बाद एक ट्रांजैक्शन करने के लिए आपको बीस रुपये प्लस जो भी जीएसटी बनती है वो चार्जेस देने पड़ेंगे, वो आपके डिडक्ट कर लिए जाएंगे। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगी।
What are the charges for transfer of a PPF account from one post office to another? PPF खाते को एक डाकघर से दूसरे डाकघर में स्थानांतरित करने के लिए क्या शुल्क लिया जाता है? पचास रुपये, सौ रुपया, दो सौ रुपये या फिर कोई चार्जेस नहीं लिए जाएंगे। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपके पास? बी हो जाएगा। हंड्रेड रुपीज़ लिए जाते हैं। अब कुछ बोलते हैं भाई एक सौ अठारह, एक सौ बीस, इस तरह से बोलते हैं भाई। इसमें प्लस जीएसटी भी लगती है, जो प्रेजेंट में जीएसटी है वो भी लगती है। अगर प्लस जीएसटी पूछा जाएगा तो आपने एटीन परसेंट जोड़ लेना है, या प्रेजेंट में जो भी जीएसटी होगी वो इसके ऊपर लगेगी। तो सौ रुपया ये तो चार्जेस हैं, साथ में जीएसटी भी देनी पड़ती है। बी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। But is the maturity period of Sukanya Samriddhi account? Sukanya Samriddhi खाते की परिपक्वता अवधि क्या है? Twenty one years from the date of opening, twenty years from the date of opening, twenty five या फिर ten years from the date of opening. Correct answer क्या आ जाएगा? एसएसए का खाता खाता खोलने की तारीख से इक्कीस वर्ष के बाद परिपक्व होता है। ए ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। डिपॉजिट की बात करें, पंद्रह साल पूरे होने तक आप इसमें डिपॉजिट कर सकते हैं। दस वर्ष से कम आयु की लड़कियों के नाम ये खोला जा सकता है। एक परिवार में अधिकतम दो लड़कियों के लिए इसको खोला जा सकता है जिनकी आयु दस वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। और ध्यान रखना, एसएसए का खाता खाता खोलने की तारीख से इक्कीस वर्ष के बाद परिपक्व होता है। What is the maximum limit for MIS joint account operated by three adults? तीन वयस्कों द्वारा संचालित एमआईएस संयुक्त खाते की अधिकतम सीमा क्या है? Four point five lakh, nine lakh, thirteen point five lakh या फिर फिफ्टीन लाख। करेक्ट आंसर आपके पास क्या आ जाएगा? बी आ जाएगा, नौ लाख रुपए है। तो एमआईएस खाता जो है अगर आप सिंगल खोल रहे हैं तो चार, साढ़े चार लाख रुपए, अगर ज्वाइंट खोल रहे हैं चाहे वो तीन अडल्ट मिलकर खोले, नौ लाख रुपए मैक्सिमम उसमें डिपॉजिट किए जा सकते हैं। What is the method of calculation of TD interest? TD का ब्याज जो होता है उसकी गणना की विधि क्या है या किस तरह से उसकी गणना की जाती है? Quarterly calculated payable annually, annually calculated, half yearly calculated payable annually, quarterly calculated या फिर पेएबल क्वार्टरली। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। क्वार्टरली कैलकुलेटेड क्या हो जाएगा? त्रैमासिक इसकी गणना की जाएगी, तीन महीने के आधार पर इसकी गणना की जाएगी, लेकिन जो इंटरेस्ट दिया जाता है वो एनुअल बेसिस के ऊपर दिया जाता है। एक चीज़ ध्यान रखनी है, चाहे आप फाइव ईयर टीडी का अकाउंट खोल रहे हैं प्रेजेंट में, तो इसमें क्या होता है, क्योंकि पहले होता था आप इंटरेस्ट जो है पाँच साल के बाद भी लें तो कोई दिक्कत नहीं होती थी, लेकिन अभी क्या कर दिया, अभी आपका कंपलसरी है कि आप कोई भी टीडी का अकाउंट खोल रहे हैं, एमआईएस अकाउंट खोल रहे हैं, सीनियर सिटीजन अकाउंट खोल रहे हैं, जिसमें आपको इंटरेस्ट जो है मंथली बेसिस के ऊपर, क्वार्टरली बेसिस के ऊपर या ईयरली बेसिस के ऊपर मिलता है, उसके लिए सेविंग का अकाउंट मस्ट है, क्योंकि सेविंग के अकाउंट में वो आपका इंटरेस्ट जैसे भी मिलेगा, मंथली मिलेगा तो मंथली, क्वार्टरली मिलेगा क्वार्टरली, ईयरली मिलेगा तो ईयरली आपके अकाउंट में डिपॉजिट हो जाएगा। अब फाइव ईयर टीडी है, इसमें इंटरेस्ट कैसे दिया जाता है? ईयरली बेसिस के ऊपर, जैसा कि यहाँ पे लिखा है पेएबल एनुअली, वार्षिक आधार पर आपको दिया जाएगा, यानी कि हर साल आपको इंटरेस्ट दिया जाएगा। तो आपके टीडी के अकाउंट के साथ सेविंग का अकाउंट लिंक होना चाहिए, तभी आपका जो इंटरेस्ट है वो सेविंग के अकाउंट में जाएगा। लेकिन इसकी कैलकुलेशन कैसे की जाती है? क्वार्टरली कैलकुलेटेड त्रैमासिक आधार पर इसकी गणना की जाएगी और ईयरली बेसिस के ऊपर आपको ये दिया जाएगा। तो ये ऑप्शन करेक्ट हो जाएगी। अगला चलते हैं, सेंट्रल बैग ऑफिस, केंद्रीय बैग कार्यालय है। A section of postal directorate, B section of postal directorate, C section of postal directorate या फिर D section of postal directorate. Correct answer आपके पास क्या आ जाएगा? डी आ जाएगा। D section of postal directorate, डाक निदेशालय का डी अनुभाग किसे कहा जाता है? सेंट्रल बैग ऑफिस को कहा जाता है। डी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। A sorting assistant who works with a sorting office over only a portion of its working hours to assist the set where the work is heavy is called as छंटाई सहायक जो अपने काम काज के घंटों के दौरान छंटाई कार्यालय के साथ एक सेट में काम करता है जहाँ पे काम अधिक हो उसे क्या कहा जाएगा। अब एक सॉर्टिंग असिस्टेंट है, मान लीजिए उसके वर्किंग आवर्स कितने हैं, नौ बजे से लेकर शाम के पाँच बजे तक हैं। अब इन्हीं काम काज के घंटों के दौरान वो क्या कर रहा है, एक छंटाई कार्यालय के सेट में जाकर काम करता है जहाँ पे बहुत ज़्यादा काम है। तो इस वाले सॉर्टिंग असिस्टेंट को क्या कहा जाएगा? ऑप्शन है आपके पास सॉर्टिंग असिस्टेंट ही कहा जाएगा, temporary sorting assistant, subsidiary sorting assistant या फिर पार्ट टाइम सॉर्टिंग असिस्टेंट। दूसरे का क्या कहा जाता है? सब्सिडायरी सॉर्टिंग असिस्टेंट, सहकारी छंटाई सहायक उसे कहा जाता है। सी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। Mail bags between cash office and sub office to which it finances contains registered bag with cash bag are distinguished with a symbol. Cash office और उप कार्यालय के बीच मेल बैग जिनके लिए यह वित्त पोषित है, कैश बैग के साथ पंजीकृत बैग को किस एक प्रतीक के साथ अलग किया जाता है? यानी कि अगर कैश ऑफिस और सब ऑफिस के बीच में जो मेल बैग एक्सचेंज हो रहा है उसके बीच में रजिस्टर्ड बैग है और उस रजिस्टर्ड बैग के अंदर पंजीकृत थैले के अंदर अगर कैश बैग है तो उसको किस सिंबल के साथ डिनोट किया जाता है? एम, एस, डी या फिर एफ। करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? डी आ जाएगा। ट्वेंटी सिक्स की सही ऑप्शन आपके पास क्या आ जाएगी? डी आ जाएगा। कई जगह पे पी भी दिया होता है, अगर ऑप्शन में आपके पास एफ ना हो पी दिया हो तो आपकी पी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगी। अगर आपके पास दोनों ही दे रखी हो तो आप कौन सा ठीक करेंगे? तो आप क्वेश्चन के लिए ऑब्जेक्शन कर सकते हैं, डी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। इंश्योर्ड बैग्स आर बीमाकृत थैले होते हैं, ड्यू बैग्स हैं, अनयूजुअल बैग्स हैं, neither a due bag not a unusual bag या फिर कैंप बैग्स। करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? ट्वेंटी सेवन का आपके पास सी आ जाएगा। ये बहुत बार मैंने बोला भी है कि इंश्योर्ड बैग या बीमाकृत थैले जो होते हैं ना तो ये ड्यू मेल में आते हैं और ना ही ये अनयूजुअल मेल में आते हैं। तो इसका सही आंसर आपके पास क्या आ जाएगा? सी आ जाएगा। इंश्योर्ड बैग जो होते हैं ये करते क्या हैं, जो इंश्योर्ड पार्सल वगैरह होते हैं उनको कवर करने के लिए इनका यूज़ किया जाता है ताकि उनको अधिक सुरक्षा प्रदान की जा सके। और इंश्योर्ड बैग में ना ही कोई लिस्ट होती है, तो इसमें जो भी कंटेंट्स सामग्री रहती है उसकी कहाँ पे रहती है? पार्सल बैग वगैरह में, पार्सल लिस्ट में उसकी डिटेल रहती है। सी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी।
आगे चलते हैं, when plural mail bags are closed registered bags are always placed in. जब प्लूरल मेल बैग बंद किए जाते हैं तब पंजीकृत बैग हमेशा किस में रखा जाता है? आउट ऑफ सिलेबस ये क्वेश्चन है, है वॉल्यूम 5 का, लेकिन आपकी आगे वाली डेफिनेशंस में से पूछा गया है। Bag 1, bag with last serial will not be place या फिर any one of the bag. तो करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा आपके पास यहाँ पे 28 की सही ऑप्शन आपके पास, ठीक है, ए आ जाएगी, बैग नंबर 1 में इसको रखा जाता है। आगे चलते हैं, label tied to the top of the labelled bundle is called. Label bundle के शीर्ष पर बांधे जाने वाले लेवल को क्या कहा जाता है? लेवल कहा जाएगा, स्टेशन लेवल, बंडल कार्ड या फिर चेक स्लिप। उसको क्या कहा जाता है? चेक स्लिप कहा जाता है। जांच पर्ची। किसी भी लेवल बंडल में गलत तरह से या गलत लेख को इंक्लूड करने के लिए जिम्मेदारी निर्धारित करनी हो तो किसका प्रयोग किया जाएगा? चेक स्लिप, जांच पर्ची का उपयोग किया जाता है। डी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। अगला क्वेश्चन है आपके पास, bulk bag means. Bulk bag का क्या अर्थ होता है? आउट ऑफ सिलेबस ये भी क्वेश्चन है। बैग कंटेनिंग बल्की आर्टिकल्स, थैला जिसमें भारी सामान हो। Many bags closed by a mail office to post office, डाक कार्यालय द्वारा एक डाकघर के लिए बंद किए गए कई bag. Special bag of printed papers addressed to और फ्रॉम फॉरेन कंट्रीज, इनमें से कोई भी नहीं। करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? सी आ जाएगा। अभी मैंने ऊपर जैसे बोला आपको कि जो पीए की तैयारी करते हैं साथ में MTS, अ, POSTMAN की भी तैयारी करते हैं वो बेस्ट रहते हैं। वो MTS का एग्जाम देंगे, उनको कोई क्वेश्चन ऐसा नहीं देखने को मिलेगा जो आउट ऑफ सिलेबस। अब ये क्वेश्चन अगर MTS की बात करें, POSTMAN की बात करें, दोनों के लिए आउट ऑफ सिलेबस है, लेकिन जिसने पीए की तैयारी की है उसके लिए बहुत कॉमन सा क्वेश्चन है, क्योंकि पीओ गाइड पार्ट 2 में बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है, बल्क बैग का यूज़ कहाँ पे किया जाता है। तो विदेशों को या विदेशों से संबोधित मुद्रित पत्रों का ये विशेष थैला होता है, ठीक है। तो इसको भारत से भेजा जाता है या भारत में जो प्राप्त करता होता है उनके द्वारा प्राप्त किया जाता है। सी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। आगे चलते हैं, जीके वाले क्वेश्चंस देख लेते हैं। Commonwealth Games 2022 held at, Commonwealth Games 2022 का आयोजन कहाँ पे किया गया था? तो इसका करेक्ट आंसर आपके पास आ जाएगा बर्मिंघम। ठीक है, आगे चलते हैं। क्वेश्चन आपके पास, ethanol producing plant from farm waste has been inaugurated by prime minister in. कृषि अपशिष्ट से इथेनॉल उत्पादन संयंत्र का उद्घाटन प्रधानमंत्री द्वारा कहाँ पे किया गया है? करेक्ट आंसर आपके पास डी आ जाएगा, Panipat. What is the minimum age to be elected as a member of parliament Rajya Sabha? Rajya Sabha सांसद के रूप में चुने जाने की न्यूनतम आयु कितनी है? करेक्ट आंसर इसका डी हो जाएगा, 30 वर्ष है। आगे चलते हैं, attorney general of India is a post and appointed by. Bharat का जो अटॉर्नी जनरल होता है उसका पद कैसा होता है? तो इसका करेक्ट आंसर 34 का क्या आ जाएगा? ठीक है, इसका सही आंसर बी आ जाएगा, कॉन्स्टिट्यूशनल। एंड इसको किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? राष्ट्रपति के द्वारा, तो प्रेसिडेंट आ जाएगा। आगे चलते हैं, which one of the following is not an east flowing river. इनमें से कौन सी पूर्व की ओर बहने वाली नदी नहीं है? करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा? सी आ जाएगा, ताप्ती। नेक्स्ट चलते हैं, which is the largest producer of jute in the world. विश्व में जूट का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? तो भारत ही है, तो बी ऑप्शन सही आ जाएगी। Bihu is the harvest festival celebrated in, Bihu जो है फसल का त्यौहार है और इसे कहाँ पे मनाया जाता है? सी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी, असम में इसे मनाया जाता है। Madhubani is an art form of, Madhubani जो है कला रूप है, किसका रूप है? डांस का, क्या पेंटिंग का, सिंगिंग, इनमें से कोई भी नहीं। तो सी आंसर क्या आ जाएगा? चित्रकला का रूप है, तो बी ऑप्शन करेक्ट आ जाएगी। आगे चलते हैं। Which is the national song of India, Bharat का राष्ट्रीय गीत जो है वो कौन सा आ जाएगा? वंदे मातरम आ जाएगा। राष्ट्रीय गायन कौन सा आ जाएगा? जनगण मन आ जाएगा। ठीक है, तो इसका सही आंसर आपके पास क्या आ जाएगा? बी आ जाएगा। आगे चलते हैं, लास्ट क्वेश्चन है, in which one of the following place cement factory is established by cement corporation of India limited. निम्नलिखित में से किस स्थान पर cement corporation of India limited द्वारा सीमेंट कारखाना स्थापित किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर सी आ जाएगा, नया गांव। तो ये था आपके पास CHHATTISGARH MTS का 2022 का क्वेश्चन पेपर। किसी भी क्वेश्चन में आपको किसी भी तरह का डाउट हो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं। किसी भी क्वेश्चन का आंसर गलत लगे तब भी आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर इस चीज़ के लिए बता सकते हैं। वर्क इन कस्टमर के लिए, ठीक है, जो शूट दी जाती है उसको एक बार क्रॉस चेक ज़रूर करना। उसमें आई थिंक कुछ अपडेट भी आई है, लेकिन अभी तक जो है इसको सही माना गया है 5% को, लेकिन फिर भी आप एक बार उसको ज़रूर चेक करेंगे, क्रॉस चेक करेंगे। और बाकी भी अगर किसी क्वेश्चन में कोई डाउट हो तब भी आप उसको क्रॉस चेक करें, और नहीं तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें। और बाकी रेगुलर क्लासेस में हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं स्क्रीन पे दिए नंबर पे मैसेज कर सकते हैं। इसी के मैथ वाले पोर्शन के लिए डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, ज़रूर आप उसको भी करेंगे। धन्यवाद।